So hello everyone, here I am Zubair Ali. अगर आप थंबनेल देखकर इस वीडियो को देखने आए हैं तो सही वीडियो पर आए। ये कहानी मेरे एलेवेंथ क्लास की है, जब मैं एलेवेंथ में एंटर किया था। टेंथ में अच्छा खासा स्कोर करने के बाद, मतलब इतना स्कोर कर लिया था कि जो मेरी फ़ोटो थी वो मेरे स्कूल के पोस्टर पर छपी थी, जिसे देखकर मुझे ऐसा फील हो रहा था कि कुछ तो उखाड़ा है मैंने टेंथ क्लास में। अच्छी खासी पढ़ाई चल रही थी, सब कुछ अच्छा चल रहा था। अब मेरी आ चुकी थी एलेवेंथ क्लास की जर्नी। अब एलेवेंथ क्लास की जर्नी में मैंने सोचा कि इन दो साल मैंने जी जानकर मेहनत कर लेनी है। मेरी मेहनत के बाद मुझे रिज़ल्ट मिलेगा। जैसे कि मैं नीट की तैयारी कर रहा हूँ, नीट में मुझे एक अच्छा सा mbbs कॉलेज मिल जाए और फिर मेरी लाइफ सेट है। यही सोच के मैंने अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दिया था। अब पढ़ाई तो स्टार्ट कर दी थी, लेकिन मैंने पढ़ाई ऐसे स्टार्ट करी कि भाई दिन रात मैं पढ़ता रहता था। कभी हाँ, सुबह उठा, पढ़ाई चालू कर दी, एन सी ई आर टी लेकर बैठ गया, फिर शाम को पढ़ाई चालू कर दी, दिन भर दिन भर पढ़ाई करता था। और यही मेरी सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ी थी, क्योंकि मैं जीरो पर था और मैंने एकदम से सौ पे जाने का प्रयास किया। जब मैं सौ पे पहुंचा, कुछ दिनों तक सही चला, एक महीना, दो महीना, मैक्सिमम तीन महीना। तीन महीने के बाद मैं एग्जॉस्ट हो गया कि मतलब यार सब बेकार लगने लगा, पढ़ाई करने का मन नहीं करता था, बस ऐसा लगता था कुछ और करें। फिर मैं यूट्यूब क्रिएशन में आ गया, यूट्यूब क्रिएशन में आया, फिर यूट्यूब पे फिर घर वाले कहने लगे नहीं ये क्या कर रहे हो, फलाना ढिकाना। मैंने कहा ठीक है। फिर मैंने फिर से चालू करी पढ़ाई। फिर तीन चार दिन बाद गर्ल का अट्रैक्शन, पता नहीं क्या क्या चलता रहा, लेकिन जो भी था मेरी लाइफ मस्त नहीं चल रही थी, मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रही थी अपनी लाइफ से। और अभी जो मेरी कंडीशन है वो थोड़ी बहुत चेंज हो गई है, क्योंकि कुछ दिनों पहले मैंने लगभग दस से ग्यारह दिन पहले एक वीडियो देखी थी winter arc. इस winter arc में क्या होता है कि जो भी आपने साल भर के गोल्स बनाए होते हैं, अगर आप उनको अचीव ना कर पाएँ, ये जो winter arc का समय रहता है, इनमें आप इस, इस समय में आप जी जान लगाकर अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो को देखा और मैंने सोचा कि अब ये जो मौका है मैं हाथ से गंवाने नहीं दूंगा। जो भी मैंने गलतियां करी हैं, लेक्चर्स अटेंड नहीं किए हैं, बैकलॉग है, सब कुछ इस महीने में कवर करने वाला हूँ, सॉरी इस winter arc में मैं कवर करने वाला हूँ। और मैं फॉलो करने लगा winter arc, और आज मुझे फॉलो करते करते दस दिन हो चुके हैं। इस winter arc में करना क्या होता है, सबसे पहले सुबह उठकर आपको नहाना होता है। एक्चुअली I am a मुस्लिम, तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले उठकर मुँह हाथ धो के सबसे पहले मैं नमाज़ पढ़ने जाता हूँ फ़ज्र की। फ़ज्र की नमाज़ पढ़ने के बाद मेरा कनेक्शन अल्लाह के साथ जुड़ जाता है और मुझे ऐसा फील होता है कि मेरे अंदर पॉजिटिव वाइब्स अंदर आ रही हैं और जो मेरी नेगेटिविटी है वो कम होती जा रही है। ठीक है, अब जब आप नमाज़ पढ़ने जाएंगे तो आपको ठंडे पानी से सबसे पहले वज़ू करना पड़ता है, मतलब हाथ पैर मुंह सब कुछ अच्छे ठंडे पानी से धोना पड़ता है।
फिर आपको नमाज़ पढ़नी पड़ती है। नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मैं आता हूँ और अपने जो बात रहता है उसको लेता हूँ। बात करने के बाद खाना पीना खा के मतलब ब्रेकफास्ट करके फिर पढ़ने बैठ जाता हूँ। और अभी जो मेरी कंडीशन चल रही है ना भाई, दिल से दिल को सेटिस्फेक्शन मिल रहा है कि भाई कुछ तो कर रहा हूँ मैं अपनी लाइफ में। और जो मेरे घर वाले हैं इतने खुश रह रहे हैं <laughs> कि शायद ही पहले कभी रहे, सब बढ़िया चल रहा है भाई और इंशाअल्लाह ऐसे ही चलता रहेगा। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि जैसे जैसे सबकी लाइफ बेकार चल रही थी वैसे ही मेरी भी लाइफ बेकार चल रही थी। अब मैं जर्नी पे निकला हूँ self improvement की winter arc में। अब मैं चेंज करने वाला हूँ अपने आप को, अपनी मेंटल स्टेट को और अपने फिजिकल अपीयरेंस को। इस winter arc में मैं किताबें पढ़ूँगा, सारी नॉलेज लूँगा और अपनी जो मेरी पहली प्रायोरिटी रहेगी मेरी स्टडीज़, ठीक है। स्टडीज़ के बाद फिर मैं सेल्फ हेल्प बुक पढ़ूँगा और नमाज़ पढ़ूँगा और फिर मैं वीडियो बनाऊँगा। अगर मेरी, अगर मुझे लगेगा कि जो ये वीडियो कंटेंट मतलब यूट्यूब क्रिएशन की वजह से मेरा पढ़ाई डिस्टर्ब हो रही है तो मैं इसको बंद कर दूँगा। तो ये मेरी जो वीडियो है अगर आप, आपको हेल्पफुल लगेगी तो मैं इसको कंटिन्यू रखूँगा। अब मैं जो सारी वीडियो लाने वाला हूँ मेरी self improvement की जर्नी पे, एक्चुअली जो मेरा चैनल है उसमें मैंने बहुत सालों मतलब एक साल से वीडियो नहीं डाली है। अब मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज भी है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी self improvement जर्नी को आपके सामने रखूं ताकि आपको थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिले और आप भी अपने लाइफ में कुछ चेंजमेंट लाएं। मुझे केवल दस दिन हुए हैं इसको अप्लाई करते करते और मुझे मेरी लाइफ में मुझे अपना अपनी लाइफ में चेंजमेंट दिखना शुरू हो गया है। क्योंकि जो मेरे घर वाले हैं, मेरे माँ बाप हैं, मुझे देखते रहते हैं कि मैं दिन भर पढ़ता रहता हूँ, पढ़ने के बाद नमाज़ भी पढ़ रहा हूँ, बहुत खुश रहते हैं। तो भाई बस कुछ नहीं है, माइंड सेट का खेल है। अभी अगर आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आगे आगे आने वाली वीडियो आपके लिए ही हेल्पफुल होंगी। तो अगर हो सके तो सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको मुझसे वन परसेंट भी मोटिवेशन मिल रहा है, आपको मुझे देखकर थोड़ा सा भी लग रहा है कि भाई ये कुछ कर रहा है, तो इसको देखकर मैं भी करूं। जैसे मैं किसी को देखकर कर रहा हूँ। मैंने एक वीडियो देखी थी winter arc की, मुझे लगा कि भाई अब तो समय है चेंज करने का और मैं उसे कर रहा हूँ। अभी वो जो मेरी जर्नी है चल रही है, तो वो सारी जर्नी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो यार वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर मेरे साथ मेरी अगर आप हेल्प करना चाहते हैं तो बस मेरे साथ जुड़े रहिए। और जो मेरी आने वाली वीडियो है, जो भी मैं कुछ पढ़ूंगा नई नई बुक, अगली वीडियो शायद आए मेरे डीप वर्क पे। डीप वर्क एक बुक है जिसे मैं अभी रीड कर रहा हूँ और उसे रीड करने के बाद मैं उसमें जो बताई गई चीज़ें उसको एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे हम डीपली अपनी चीज़ों को कंप्लीट कर सकते हैं। तो यही मेरी सेल्फ हेल्प की जर्नी चलने वाली है, तो पूरी जर्नी में आप लोग साथ बनाए रहिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।